नमस्कार, जय श्री कृष्ण। मैं राकेश SHIVANI ASTRO channel में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और लास्ट टाइम मैंने आपको श्लोक तेरह के बारे में बताया था लघु पाराशरी के, जो कि राहु-केतु के बारे में बताता है कि राहु-केतु कहाँ शुभ होते हैं और कब अशुभ फल देते हैं। वो दो चीज मैंने आपको बताई। उसका संक्षेप में कि राहु-केतु जिस भाव में होते हैं उस भाव की नेचर के अनुसार फल देते हैं, और राहु-केतु जिस ग्रह के स्वामी के साथ होते हैं उस ग्रह के स्वामी की नेचर के हिसाब से फल। यदि राहु-केतु दूसरे भाव में हो तो दूसरे भाव की नेचर के अनुसार फल देंगे, और वहां पे बृहस्पति, शुक्र, शनि जैसे भाव ग्रह के साथ वो बैठे हैं, अगर वो जिस तरह के भावों का स्वामी है, अगर अच्छे भावों का स्वामी है, तात्कालिक रूप से शुभ है तो अच्छा रिजल्ट देंगे, और तात्कालिक रूप से अशुभ है, अशुभ रिजल्ट। तो राहु-केतु का रिजल्ट इन दो बातों पे ही निर्भर करते हैं। पहला, जिस घर में बैठे हैं उस घर की नेचर के अनुसार, दूसरा, जिस ग्रह के साथ बैठे हैं, ग्रह के स्वामी के साथ बैठे हैं, उस ग्रह की नेचर के अनुसार। अब कुछ एग्जाम्पल ले लेते हैं, जैसे एग्जाम्पल से आपको समझ में आएगा, वो तो मैंने आपको बता दिया था, श्लोक भी बता दिया था। एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे इस कुंडली में देखिए, इस कुंडली में राहु त्रिकोण में बैठा हुआ है, नवे भाव, पांचवें भाव में बैठा हुआ है राहु, नौ नंबर राशि है और पांचवें भाव में राहु बैठा हुआ है। केतु बैठा हुआ है शनि के साथ ग्यारहवें भाव में। तो ये तो हमने पढ़ा था पिछली वीडियो के अंदर कि राहु-केतु अगर त्रिकोण में हो तो शुभ फल देते हैं। तो इसका मतलब राहु यहाँ बैठ के पंचम से संबंधित शुभ फल देगा अपनी दशा में। पंचम के फल कुछ भी हो सकते हैं, संतान का फल हो सकता है, हायर एजुकेशन का फल हो सकता है, शेयर्स मार्केट का फल हो सकता है, जो भी फल पंचम से प्रदर्शित होते हैं उनके शुभ फल राहु यहाँ बैठ के देगा अपनी दशा और अपनी अंतर्दशा। अब रही केतु की बात, केतु चूंकि ग्यारहवें भाव में है और हमने ये पढ़ा था कि तीन, छह और आठ, ग्यारह भावों में राहु-केतु अच्छा फल नहीं देते, अशुभ भाव कहलाता है, और भाव की स्थिति के अनुसार इनका फल मिलता है। तो त्रिजटाय भाव जो होता है वो अशुभ भाव कहलाता है। तो केतु यहाँ पे अच्छा फल नहीं देगा भाव की स्थिति के अनुसार। एक तो ये हो गया। दूसरा, केतु शनि के साथ बैठा है। शनि किन भावों का स्वामी है? शनि यहाँ पे छठे भाव का स्वामी है और सातवें भाव का स्वामी, तो ये भी इस कुंडली के लिए अशुभ है। कुंडली के लिए शुभ तो नहीं है शनि भी यहाँ, तो और अशुभता आ गई। इसका मतलब वो अपनी स्थिति के अनुसार भी और अपने ग्रह के संयुति के अनुसार भी दोनों में ही अशुभ परिणाम देगा, शुभ परिणाम नहीं देगा। आगे एग्जाम्पल लेते हैं, मैं दूसरे एग्जाम्पल से आपको समझा देता हूँ। कुंडली में ये देखिए, इस कुंडली में उदाहरण में आप देखेंगे कि राहु कहाँ बैठा है। राहु ग्यारहवें भाव में बैठा है चंद्रमा। केतु कहाँ बैठा है? पांचवें भाव में बैठा है मंगल के साथ। अब राहु ग्यारहवें भाव में बैठा है तो हमने बताया कि त्रिष्टाय भाव में राहु-केतु के रिजल्ट अच्छे नहीं होते क्योंकि अशुभ भाव कहलाते हैं। तो राहु के रिजल्ट अच्छे तो नहीं है इस केस में। अब चंद्रमा बैठा हुआ है साथ में। चंद्रमा किस भाव का स्वामी है? चंद्रमा दूसरे भाव का स्वामी। दूसरा भाव का स्वामी तो स्थितिहीन होता है, उसके अपने रिजल्ट पर डिपेंड करते हैं कि उसकी दूसरी राशि कहाँ पर है या वो किस ग्रह के साथ संयुक्त है। तो चंद्रमा और सूर्य की दूसरी राशि तो होती नहीं, तो नॉर्मल स्थितिहीन ग्रह के साथ बैठा हुआ, तो राहु के रिजल्ट इस केस में ग्यारहवें भाव के लिए अच्छे नहीं होंगे और राहु की दशा में उसकी आय में प्रॉब्लम आएगी, लाभ में उसके समस्या आएगी। ये इंटरनेशनल रिलेशंस वो बनाना चाहता है तो उसमें समस्या आएगी। जो भी ग्यारहवें भाव से संबंधित चीजें हैं उनके अंदर उसको समस्या का सामना करना पड़ेगा, क्योंकि राहु ग्यारहवें भाव में बैठा है, एक तो उसके अनुसार अशुभ हो गया, दूसरा चंद्रमा के साथ बैठा है, चंद्रमा स्थितिहीन है, स्टेटस लेस होता है चंद्रमा, क्योंकि दूसरे बारहवें भाव के स्वामी स्थितिहीन होते हैं, तो इसलिए रिजल्ट उसके अच्छे नहीं मिले। तीसरी एग्जाम्पल पे आते हैं। यहाँ अगर हम देखें तो राहु बैठा है चंद्रमा के साथ। पहले एग्जाम्पल में हम लोग केतु का भी फल देख लेते हैं। केतु बैठा था मंगल के साथ, केतु त्रिकोण में है तो त्रिकोण के फल तो अच्छे देगा केतु। और मंगल क्या है यहाँ इस कुंडली में? मंगल इस कुंडली में छठे भाव का स्वामी और ग्यारहवें भाव का स्वामी है, तो मंगल इस कुंडली के लिए अच्छा नहीं है। इसका मतलब भाव के अनुसार तो फल अच्छे थे, लेकिन भावेश जो साथ में संयुक्त है उसके उसके अनुसार फल अच्छे नहीं, जो भी ग्रह संयुक्त है, जिस भावों का स्वामी है, तो ये मिश्रित परिणाम यहाँ पे केतु के होंगे। अच्छा फल भी देगा और वो उसका महसूस वाला फल भी, बुरा फल भी। अब आते हैं इस कुंडली में। इस कुंडली में राहु चंद्रमा के साथ और केतु मंगल के साथ है। ये कुंडली तो हमने देख ली, वैसे शायद पीछे ही वाली यही कुंडली थी, सेम कुंडली थी ये, हाँ सेम सेम कुंडली है। इसमें हमने देख ही लिया कि केतु इसके अंदर अच्छे प्रभाव, केतु की स्थिति के कारण परिणाम जो थे वो मिश्रित रहेंगे, क्योंकि वो मंगल के साथ है और त्रिकोण। ये वाली कुंडली आप इस कुंडली में देखते हैं कि राहु आपका केंद्र में, और केंद्र के रिजल्ट के लिए हमने बताया था कि तटस्थ होते हैं, बहुत अच्छा नहीं तो बुरा भी नहीं। तो राहु के रिजल्ट यहाँ पे तटस्थ रहेंगे, नॉर्मल रिजल्ट रहेंगे। चौथे भाव के सुख देगा, शांति देगा, नॉर्मल रिजल्ट रहेंगे। केतु के दसवें भाव में रिजल्ट नॉर्मल रहेंगे, अपनी दशा में जॉब में कोई परेशानी क्रिएट नहीं करेगा, प्रोफेशन में जो भी काम स्टार्ट करोगे उसमें कोई प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करेगा, क्योंकि केतु इस भाव में आके तटस्थ। तो ये थी राहु केतु की केंद्र में। और कोई एग्जाम्पल देखते हैं। ये उदाहरण में अगर हम देखें तो राहु यहाँ बारहवें भाव, अब यहाँ पे देखने वाली बात, और केतु यहाँ छठे भाव में। तो हमने कहा था कि दूसरे और बारहवें भाव के स्वामी स्थितिहीन हो, क्योंकि उनका परिणाम डिपेंड करता है कि उनकी दूसरी राशि किस भाव में है या वो किस ग्रह के साथ संयुक्त। तो यहाँ तो ना वो किसी ग्रह के साथ संयुक्त है, ना राहु केतु की दूसरी राशि कोई होती है, ना पहली ना दूसरी। तो राहु यहाँ पे स्थितिहीन फल होंगे, ठीक है, खर्चा होता रहेगा, विदेश भी जाओगे आप, सब कुछ करोगे, मतलब नॉर्मल स्थितिहीन फल मिलेंगे इस भाव के बाद। बारहवें भाव के अनुसार जो बारहवें भाव की नेचर है उसके अनुसार फल मिलते रहेंगे आप। केतु के बारे में अगर हम देखें, केतु छठे भाव में स्थित है, उसकी पोजीशन तो गलत हो गई, छठे भाव में बैठने से फल तो केतु के अच्छे नहीं रहे। साथ में बैठा भी वीनस के साथ। वीनस क्या है इस कुंडली में? वीनस को अगर हम देखें तो वो दूसरे भाव का स्वामी है और सातवें भाव का स्वामी है, मारक भाव का स्वामी है, अशुभ है इस कुंडली के लिए। तो एक तो केतु की स्थिति अशुभ, ऊपर से वीनस बैठा है उसके साथ वो अशुभ, तो अशुभता बहुत आ गई। तो केतु की दशा में छठे भाव के रिजल्ट, छठे भाव के रिजल्ट है वो बहुत अशुभ मिलेंगे। उसमें आपको ऋण लेना पड़ सकता है, डेप्ट आपके ऊपर जाएगा, कोर्ट केस आपके ऊपर हो सकता है, शत्रुता आपकी बढ़ सकती है, और फिर ये केतु जहां जहां दृष्टि डालेगा उस भाव के रिजल्ट्स भी आप में आपको प्रॉब्लम। तो ये रिजल्ट आपको मैंने बताए जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें इतना ही ध्यान आपको देना है। इसके बारे में श्लोक 21 में भी एक बहुत अच्छा वर्णन किया गया है राहु केतु के बारे में। मैंने ये श्लोक बीच में ले लिया है, हालांकि तेरह के बाद चौदह नंबर श्लोक आना चाहिए था, लेकिन इस श्लोक को लेने का मकसद सिर्फ इतना यही है क्योंकि ये राहु केतु से संबंधित ही है। ये कहते हैं कि यदि केंद्र त्रिकोणे व निवसते तमो ग्रह, क्या बोलते हैं कि यदि राहु केतु केंद्र में या त्रिकोण में हो, यहाँ पे एग्जाम्पल देखिए आप, राहु केतु यदि केंद्र में और त्रिकोण में हो तो शुभ फल दे। तो ये तो हमने पढ़ लिया कि राहु केतु चौथे सातवें दसवें भाव में होंगे तो वो तटस्थ होंगे, बहुत अच्छा नहीं देंगे तो बुरा तो देंगे नहीं। राहु केतु त्रिकोण में होंगे तो शुभ फल देंगे, ये हमने देख लिया। अब यहाँ देखिए राहु त्रिकोण में है, पांचवें घर में, और इसकी युति किसके साथ है? तो पांचवें घर में राहु यहाँ होने की वजह से अशुभ तो हो ही गया, राहु अशुभ तो हुआ, पांचवें घर में होने, पांचवें घर में होने से शुभ हुआ, क्योंकि त्रिकोण त्रिकोण भाव है ये वाला, तो राहु शुभ हुआ। अब राहु यहाँ शुभ हुआ, बैठा किसके साथ है? वीनस के साथ। वीनस इस कुंडली में क्या है? वीनस इस कुंडली में आपका त्रिकोण का स्वामी, दूसरी राशि दो नंबर राशि इसकी पांचवें भाव में है और सात नंबर राशि इसकी दसवें भाव, तो त्रिकोण का स्वामी है तो ये शुभ है, तो यानी शुभ के साथ बैठा हुआ है राहु। चंद्रमा क्या है? चंद्रमा केंद्र का स्वामी है, केंद्र का स्वामी तटस्थ होता है, बहुत अच्छा नहीं तो बुरा तो बिल्कुल नहीं। तो इसका मतलब राहु इस भाव में बैठकर अच्छे फल दे, हायर एजुकेशन देगा, संतान देगा, जो भी मतलब इस भाव की अच्छाइयां है, शेयर मार्केट में कोई प्रॉब्लम है तो वो भी आपकी दूर कराएगा, आपके लव अफेयर्स है तो उनमें सक्सेस देगा। यानी चूंकि ये शुभ भाव है इसलिए यहाँ राहु शुभ फल ही दे। आगे चलते हैं, एक और उदाहरण लेते हैं। राहु यहाँ पे दसवें भाव में स्थित, अब कैसे फल होंगे राहु के? दसवें भाव में राहु है, किसके साथ बैठा है? एक तो दसवें भाव में राहु है तो केंद्र में है, केंद्र में तो बताया हमने, ये डिस्कस कर ही लिया है ऑलरेडी के केंद्र में अगर राहु केतु हो तो वो बहुत अच्छा नहीं तो बुरा परिणाम तो नहीं देते, ठीक है, पोजीशन तो ठीक है, केंद्र में है। साथ में बुध बैठा हुआ है, बुध कहाँ का स्वामी है? साथ में शनि बैठा है, शनि कहाँ का स्वामी है? वो त्रिकोण का स्वामी है। तो बुध जो है, अगर आप बुध को देखो तो बुध आपका बैठा हुआ है, माफ कीजिएगा थोड़ा इसमें संशय हो गया, राहु जो बैठा है वो बुध के साथ बैठा है, शनि के साथ बैठा है। बुध इस कुंडली में पांचवें भाव का स्वामी है, दूसरे भाव का स्वामी है, यानी त्रिकोण का स्वामी है, तो शुभ हो गया। शनि इस कुंडली में नवे भाव का स्वामी है और दसवें भाव का स्वामी, तो ये तो पूर्ण योगकारी ग्रह हो। तो राहु यहाँ पे दोनों ऐसे ग्रहों के साथ बैठा है जो दोनों शुभ है कुंडली के लिए, कुंडली के लिए तात्कालिक रूप से एकदम शुभ होते हैं। तो इसलिए राहु के फल इस भाव में बहुत अच्छे होंगे, प्रोफेशन उसका बहुत अच्छा होगा, प्रमोशन हो सकता है, जो भी काम वो स्टार्ट करेगा उसको उसमें सफलता मिले। तो ये थे राहु केतु के फल जो चलते हैं श्लोक इसके अनुसार, जो हमें आपको श्लोक बताया अभी किसके अनुसार। अब यहाँ पे एक उदाहरण ले सकते हैं आप, केतु यहाँ चौथे घर में है बृहस्पति के साथ। बृहस्पति कौन है? बृहस्पति यहाँ पे एक राशि दूसरे भाव में, दूसरी राशि पांचवें भाव, तो पंचमेश है, रिजल्ट अच्छा हो गया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और देखिए, तो कहने का मतलब यह है कि अगर हम इसको सरल कर दें तो राहु केतु अगर अकेले हैं, त्रिकोण में है तो शुभ, केंद्र में है तो तटस्थ नॉर्मल, बहुत ज्यादा अच्छे नहीं तो बुरे नहीं, त्रिजडाय भाव में है तो अशुभ, आठवें भाव में है तो अशुभ, दूसरे बारहवें भाव में है तो स्थितिहीन हो जाते हैं, नॉर्मल रह जाते हैं। ये हमने ओवरऑल इसके अंदर देख। राहु केतु किसी ग्रह के साथ युति करते हैं, अगर त्रिकोण के स्वामी के साथ युति करते हैं तो शुभ हो जाते हैं, केंद्र के स्वामी के साथ युति करते हैं तो नॉर्मल रहते हैं, तटस्थ रहते हैं, त्रिजडाय भाव के स्वामी के साथ युति करते हैं तो अशुभ हो जाते हैं, अष्टमे से युति करते हैं तो अशुभ हो जाते हैं, और दूसरे बारहवें भाव के स्वामी के साथ युति करते हैं तो नॉर्मली स्थितिहीन रहते हैं, जैसे दूसरे बारहवें भाव के स्वामी के रिजल्ट मैंने आपको ऑलरेडी बता मिल जाए। तो ये थे राहु केतु के बारे में श्लोक इक्कीस भी मैंने आपको बताया। एक श्लोक और इसके बारे में है जो मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको बताऊंगा। आशा करता हूं आपको ये पसंद आया होगा, और अगर पसंद आया है तो काइंडली लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। इसके अलावा हम लोग जुलाई में क्लास स्टार्ट करने जा रहे हैं, तो जो लोग भी इंटरेस्टेड हो एडवांस वैदिक एस्ट्रोलॉजी की, वो दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद, जय श्री कृष्ण।